हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi channel पे। मैं LALITA DAHIYA आज आप लोगों के सामने एक अलग इंपॉर्टेंट न्यूज लेके आई हूं जिसका नाम है आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अभी हाल ही में इस कार्यक्रम को लॉन्च किया है। न्यूज क्या है सबसे पहले वो देख लेते हैं, चर्चा में क्यों आया। अभी लगभग जनवरी में मुख्य सचिवों का एक सम्मेलन हुआ, राष्ट्रीय सम्मेलन, और इस सम्मेलन के दौरान आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम को शुरू किया गया है, यानी इस एबीपी को, aspirational block programme को शुरू कर दिया गया है। पहली बात ये। दूसरी बात हमें ये जाननी पड़ेगी कि आखिर इस आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम का क्या उद्देश्य होगा। ध्यान रखिएगा, ये एक विकास पहल है और ऐसे ब्लॉक्स को टारगेट करेगी जिनका सामाजिक आर्थिक जो मानदंड है वो बेहतर नहीं है, यानी प्रदर्शन उनका बेहतर नहीं है। ऐसे ब्लॉक्स का चुनाव करेगी और उन ब्लॉक के प्रदर्शन में सुधार करने का प्रयास किया जाएगा इस योजना के द्वारा। यानी एक विकास पहल है और इसका उद्देश्य उन क्षेत्रों के प्रदर्शन में सुधार करना होगा जो विभिन्न विकास मानकों पर पिछड़ रहे हैं। जो एबीपी है इसकी घोषणा केंद्रीय बजट 2022-23 में भी की गई थी, मतलब उसमें इसकी घोषणा की गई थी और वर्तमान में इसको शुरू कर दिया गया है। ऐसे ब्लॉक्स को चुना जाएगा जिनका प्रदर्शन बेहतर नहीं है और उनके प्रदर्शन को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाएगा। अब हम कुछ डेटा देख लेते हैं कि आखिर ये कितने ब्लॉक्स में लागू होगा, है ना, कौन इसको लागू कर रहा है, कितने राज्य इसमें शामिल हैं। तो ध्यान रखिएगा, भारत शुरुआत में, आरंभ में 31 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों, ध्यान रखना दोनों इसमें सम्मिलित हैं। पीटी में आपसे दे देगा कि आकांक्षी, जो आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम है ये केवल राज्यों में लागू किया गया है, केंद्र शासित प्रदेशों में नहीं, तो गलत हो जाएगा। राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों इसमें शामिल हैं। साथ ही 500 ब्लॉक्स को पहले चुना गया है, जिला नहीं होगा, ब्लॉक होगा। 500 ब्लॉक को कवर करेगा ये, पहली बात। दे देगा 400 ब्लॉक को कवर करेगा। तो छोटे छोटे फैक्ट्स को भी हमें ध्यान रखना है क्योंकि शुरू किया गया है इस योजना को, तो 500 ब्लॉक को कवर करेगा और इन ब्लॉक में से आधे से अधिक ब्लॉक केवल छह राज्यों में से आते हैं जो पिछड़े हुए राज्य हैं। जैसे आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश है, बिहार है, मध्य प्रदेश है, झारखंड है, उड़ीसा है, पश्चिम बंगाल है। यानी इन 500 में से 250 से ज्यादा ब्लॉक केवल छह राज्यों से आएंगे और ये ऐसे ब्लॉक होंगे जिनका प्रदर्शन बेहतर नहीं है अलग अलग विकास मानदंडों पे, और उनके प्रदर्शन को बेहतर बनाने का काम किया जाएगा। बात समझ में आई? और एबीपी जो है आकांक्षी जिला कार्यक्रम, ये एडीबी पे आधारित है, मतलब जिला कार्यक्रम पे आधारित है।
अब हमारे दिमाग में आना चाहिए कि भाई ये एडीबी क्या है। एबीपी तो हम समझ गए, अभी लॉन्च हुआ है, क्या क्या कैसे कैसे किया जाएगा, कितने जिले आएंगे। अब हमें पता होना चाहिए कि एडीबी क्या है, यानी आकांक्षी जिला कार्यक्रम क्या है। यदि हम आकांक्षी जिला कार्यक्रम की बात करें तो ध्यान रखना है 2018 में इस जिला कार्यक्रम को शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य भी वही था, यानी ब्लॉक कार्यक्रम ऐसे ब्लॉक को चुन रहा है, जिला कार्यक्रम का उद्देश्य था कि ऐसे जिलों की स्थिति में सुधार करना जो प्रमुख सामाजिक और आर्थिक क्षेत्रों में कम प्रगति हुई है जिनमें, यानी ऐसे जिलों को चुनना है जिन जिलों में सामाजिक और आर्थिक प्रगति तुलनात्मक तौर पे कम हुई है। ठीक है, इसी के साथ हमें ध्यान रखना है कि आकांक्षी जो जिले थे भारत के वो जिले हैं जो खराब सामाजिक आर्थिक संकेतकों से प्रभावित हैं। ऐसे जिलों को चुनेंगे, ऐसे जिलों के प्रदर्शन में सुधार करने के लिए हम अलग अलग योजनाएं लाएंगे और फाइनली उनके प्रदर्शन में सुधार करेंगे। साथ ही ध्यान रखना है कि इसमें जैसे हमने देखा कि कितने ब्लॉक है आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम में, तो 500 ब्लॉक हैं जी। यदि हम आकांक्षी जिला कार्यक्रम की बात करें तो इस जिले कार्यक्रम में 112 जिले शामिल हैं। एडीबी में 112 जिले शामिल हैं जिनको चुना गया है। और भारत सरकार के स्तर पर ये जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम का संचालन कौन कर रहा है? नीति आयोग कर रहा है। दोस्तों पीटी लिख लेना, मैं पीटी इस बात पे लिखवाती हूँ कि ये पॉइंट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, कि आकांक्षी जिला दे देगा, आकांक्षी जिला योजना को जो है ग्रामीण मंत्रालय संचालित कर, वो कर रहा है, संचालन कर रहा है, तो गलत हो जाएगा। नीति आयोग। ठीक है, अगली बात, बाकी तो फिर अलग अलग मंत्रालय प्रगति के लिए अपना अपना काम करेंगे ही भाई। जल मंत्रालय अपना बेहतर जल बनाने के लिए, या जो मानव विकास मंत्रालय, हर मंत्रालय फिर विकास के लिए काम करेगा, वो तो एक अलग बात है, लेकिन इसका संचालन नीति आयोग करता है। अगली बात, ये जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम था इसका उद्देश्य क्या था? प्रत्येक जिले की क्षमता पे ध्यान केंद्रित करेगा और तत्काल सुधार के लिए जो जो कदम उठाए जा सकते हैं उन कदमों को उठाएगा। साथ ही मासिक आधार पे जिलों की रैंकिंग करके उनकी प्रगति को नापता है। इस जिला प्रोग्राम के तहत जिलों की रैंकिंग की जाती है कि भाई किस जिले में कितना सुधार आया है, किसको कितनी रैंकिंग दी जाए, यानी क्षमता देखेगा, कमियों को सुधारने का काम करेगा। साथ ही जो उस राज्य में सबसे अच्छा जिला है उस जिले से खराब जिले की प्रतिस्पर्धा करके खराब जिले को बेहतर करने के लिए प्रेरित करेगा। यानी ये प्रतिस्पर्धी और सहकारी संघवाद की भावना से दूसरों को दूसरों से प्रतिस्पर्धा करके और सीख कर देश के सर्वश्रेष्ठ में से एक बनने के लिए प्रेरित करेगा। यानी ये प्रतिस्पर्धा करेगा ऐसे जिलों के साथ जो अपने अपने क्षेत्र में बेहतर कर रहे हैं।
और जिन जिलों के सामाजिक आर्थिक प्रदर्शन बेहतर नहीं है उन जिलों को प्रेरित करेगा कि आप उनसे प्रेरणा लीजिए और उसी के नक्शे कदम पे चल के आप प्रत्येक क्षेत्र में बेहतर कीजिए और देश के सर्वश्रेष्ठ जिले बनने का काम कीजिए, यानी प्रेरित करेगा कहीं ना कहीं, ठीक है। इससे क्या होगा, सोचने वाली बात है ना। देखो, ब्लॉक विकसित होंगे तो जिले विकसित होंगे, जिले विकसित होंगे राज्य विकसित होंगे, राज्य विकसित होंगे राष्ट्र विकसित होगा, है ना। तो ये एक क्रम है, हमें बुनियादी तौर पे ही चीजों को सुधारने का प्रयास करना पड़ेगा। उसी का एक रिजल्ट हम देख सकते हैं आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम के तौर पे। ये हम जिला कार्यक्रम पढ़ रहे हैं। इसके बाद ध्यान रखना है दोस्तों, ये जो जिला कार्यक्रम है ये सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के दृष्टिकोण पर अपने नागरिकों के जीवन स्तर को बेहतर बनाने, यानी सभी मानदंडों में बेहतर करने का प्रयास कर रहा है, जिससे फाइनली नागरिकों का जो जीवन स्तर है वो बेहतर बन सके और समावेशी विकास सुनिश्चित हो सके। साथ ही राष्ट्र की प्रगति के लिए आकांक्षी जिला प्रोग्राम का उद्देश्य सतत विकास लक्ष्यों का स्थानीकरण करना है। आपने सतत विकास उद्देश्य एसडीजी गोल्स देखे होंगे, थर्टी गोल्स हैं। यदि हम इन एसडीजी को जिलों के स्तर पे लागू करने का प्रयास करें तो कहीं ना कहीं इन एसडीजी गोल को हम स्थानीकृत करके उद्देश्यों को पूरा कर सकते हैं। और एसडीजी गोल को प्राप्त करने का सही तरीका भी यही होता है कि हम नीचे से उनको प्राप्त करने का प्रयास करें, ब्लॉक से, जिले से, राज्य से, राष्ट्र से, तब जाके हम एसडीजी को प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। इसके साथ ही आपको जैसे मैंने अभी बताया कि भाई जो रैंकिंग होती है अलग अलग जिले की, इस रैंकिंग के ना पांच प्रमुख सामाजिक आधार हैं। किस किस आधार पे रैंकिंग मिलती है? जैसे सबसे पहले देखा जाएगा कि भाई स्वास्थ्य और पोषण, उस जिले में स्वास्थ्य की क्या कंडीशन है, पोषण की क्या स्थिति है, कितने कुपोषित बच्चे हैं, कितने कुपोषित बच्चों की समस्या का हल हुआ है, मतलब उनको पर्याप्त पोषण दिया जा रहा है। तो एक तो स्वास्थ्य और पोषण के आधार पर रैंकिंग दी जाती है, लगभग थर्टी परसेंट वेटेज होता है इसका। दूसरा शिक्षा, कि शिक्षा का क्या स्तर है, स्कूल्स की सिचुएशन कैसी है, है ना, कितने बच्चों का नामांकन है स्कूलों में, तो इस आधार पे। इसके साथ ही कृषि और जल संसाधन के आधार पे रैंकिंग दी जाती है। वित्तीय समावेशन कितने लोगों का हुआ है, कितने लोग लोगों की बैंकिंग तक पहुंच है, कितने लोगों का कौशल विकास हुआ है। एक आधार ये होता है रैंकिंग का, और एक होता है अवसंरचना, यानी सामाजिक अवसंरचना यहां से क्लियर हो गई आपकी, स्वास्थ्य और शिक्षा। साथ ही ओवरऑल अवसंरचना के आधार पर भी रैंकिंग की जाती है, यानी सामाजिक अवसंरचना के साथ साथ आर्थिक अवसंरचना को भी देखा जाता है, ठीक है।
तो इस तरीके से रैंकिंग के लिए बहुत सारे मानदंड होते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमने अभी जो पढ़ा आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम पढ़ा, कितने राज्य, कितने जिले, क्या उद्देश्य है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम पढ़ा, कितने जिले हैं, क्या उद्देश्य है, है ना, किन आधारों पर रैंकिंग दी जाती है। इन सारे बातों को पढ़ने के बाद हम एक बार ये देख लेते हैं कि जो नीति आयोग है ना, इसकी और कौन कौन सी पहले है। यहाँ से एक बार पीटी में क्वेश्चन बना भी था, एक बार शायद स्टार्टअप 2016 का आईएएस का क्वेश्चन है, करंट का था वो, कोई एक स्कीम दे दी थी और ये बोल दिया था कि ये स्कीम किसके, इस स्कीम को कौन संचालित कर रहा है, तो उसका आंसर था नीति आयोग। तो हमको पता होना चाहिए कि नीति आयोग किन किन योजनाओं को संचालित कर रहा है। जैसे सक्षम बिटिया अभियान है, ये भी नीति आयोग के अंतर्गत हो रहा है। एनीमिया मुक्त भारत है, सुरक्षित हम सुरक्षित तुम, इस तरीके की जो सारी पहलें हैं वो नीति आयोग के अंतर्गत ही चालू है। ठीक है, मेरे हिसाब से आपको आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, आकांक्षी जिला कार्यक्रम अच्छे से समझ में आया होगा। इस बार के पीटी के लिए ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मेंस में भी आप इस तरीके की पहलों का प्रयोग जरूर कर सकते हैं। जब आप सेकंड पेपर लिखते हैं या फिर आप थर्ड पेपर में अब संरचना से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो आप बिल्कुल इनका जिक्र कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं यदि हमें विकास करना है, राष्ट्र का विकास करना है, तो हमें ब्लॉक्स के विकास से शुरू करना पड़ेगा, जिलों के विकास से शुरू करना पड़ेगा, तब जाके कहीं ना कहीं संपूर्ण राष्ट्र का एक समुचित विकास संभव हो पाएगा। होप आपको आज आज की क्लास अच्छी लगी होगी। वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।